DIG Manu maharaj के बुने जाल में फंस गया नकली Manu. जी हां, आपको बता दें कि पिछले दिनों इस बात की जानकारी सामने आई थी कि DIG Manu maharaj की एक फेक आईडी बनाकर Facebook के माध्यम से एक युवक उनकी ही जैसी मूंछ वाली तस्वीर लगाकर सोशल मीडिया पर Facebook पर लड़कियों से अश्लील बातें कर रहा था और इतना ही नहीं, नौकरी का झांसा भी उसकी तरफ से दिया जा रहा था। लेकिन DIG Manu maharaj ने ऐसा जाल बिछाया कि नकली Manu धरा गया। क्या है उसके पकड़े जाने की पूरी कहानी, आप सुनिए। लड़कियों से अश्लील चैटिंग के लिए बना था Manu maharaj और जब भेद खुला तो गया जेल। यह हकीकत है कि फर्जी तरीके से गूगल पर नंबर और Manu Maharaj जैसी मूंछ वाली तस्वीर डालकर लड़कियों से अश्लील चैटिंग व नौकरी दिलाने का झांसा देकर ठगी का प्रयास करने वाले गड़खा पहाड़पुर के रहने वाले Manu कुमार यादव की गिरफ्तारी हो गई। फर्जी Manu को यह नहीं पता था कि अपने ही बुने जाल में वो असली Manu maharaj के हत्थे चढ़ जाएगा। सारण रेंज के DIG Manu maharaj ने बताया कि पिछले जनवरी माह से ही आरोपी इस तरह की हरकत कर रहा था। उसने पूछताछ में बताया कि वो गूगल अकाउंट ट्रू कॉलर पर भी Manu maharaj सर का नाम लिखकर अपना मोबाइल नंबर डाल दिया था। लड़की जब भी कॉल करती तो कॉल ट्यून में Manu maharaj का नाम आता। बीच में उसने अपना मोबाइल बंद कर दिया। लड़की किसी तरह सरकारी नंबर पता कर नंबर पर मैसेज करने लगी तो उन्होंने तत्काल उस नंबर पर तहकीकात की और पूछताछ की तो ये पता चला कि इस नाम व अन्य नंबर से दूसरा कोई मैसेज करता है। फिर डीआईजी ने अपने इस नंबर को खंगाला और नकली Manu के पास पुलिस की टीम पहुंच गई। डीआईजी ने करीब एक घंटे तक उसे गहराई से पूछताछ की तो उसने सारी बात सामने रख दी। मालूम हो कि 20 मई को उसके खिलाफ टाउन थाना में एफआईआर दर्ज की गई थी। टाउन थाना पुलिस उसे गिरफ्तार कर जेल भेज रही है। अगर आपको भी कोई शख्स शाहरुख खान, सलमान खान या बड़ी हस्ती बनकर फर्जी तरीके से दोस्त बनाने या चैटिंग करने की कोशिश करे तो आप भी सावधान हो जाए। वो नकली हीरो हो सकता है। इस तरह के चक्कर में पड़कर आपका हाल भी ऐसा हो सकता है। ऐसे में कोई दोस्त बनाने या चैटिंग करने से पहले उसके बारे में पूरे तरीके से तहकीकात करें और सही तरीके से जान लें। DIG Manu maharaj ने आम लोगों से यह अपील करते हुए कहा कि अगर इस तरह का कोई भी व्यक्ति किसी के साथ ऐसी हरकत करता है तो आप इसकी सूचना तत्काल अपने स्थानीय थाने को दें। तो DIG Manu maharaj को तो इस बात की खबर भी नहीं थी। जैसे ही उन्हें इस बात की जानकारी मिली उनके होश उड़ गए। लेकिन जब इस पूरे मामले की तहकीकात उन्होंने खुद की तो युवक के द्वारा सारी बातें उगल दी गई। आपको बता दें कि इस बात को लेकर Manu Maharaj ने आम जनता से भी अपील की है कि इस तरह की अगर कोई भी बात सामने आती है तो आप फौरन अपने स्थानीय थाने में जाकर शिकायत दर्ज करें। और हम भी आपसे यही अपील करेंगे कि अगर कोई शाहरुख खान, सलमान खान या कोई बड़ी हस्ती बनकर आपसे चैट करने की कोशिश करता है या आपको अपने जाल में फंसाने की कोशिश करता है तो आप पूरे तरीके से इस पूरे मामले की जांच पड़ताल करें, हकीकत जानें, तभी आगे कदम बढ़ाएं। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।